दोस्तों नमस्कार, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज का दोस्तों हमारा प्रश्न है कि डिश का skiw angle हम कैसे पता करें। दोस्तों आप कितनी ही बार डिश को सेट करें लेकिन आपका सिग्नल पूरा नहीं आता, या फिर फ्रेंड्स आधे चैनल चलते हैं और आधे चैनलों पर जो है नो सिग्नल आता है, या फिर दोस्तों आपके पूरे चैनल नहीं आते हैं। तो दोस्तों इन सबका एक मेन कारण है कि हमारा जो है डिश का skiw angle सही ना होना। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए एक बात बता दूं कि हर जगह का हर डिश का अलग अलग skiw angle होता है, इसलिए फ्रेंड्स जब भी आप डिश को सेट करें तो अपने यहाँ के हिसाब से skiw angle को एडजस्ट करें। होता क्या है दोस्तों, आप यूट्यूब पे या मोबाइल से या किसी के द्वारा सुन लेते हैं, आप वहीं का skiw angle अपनी डिश के ऊपर अप्लाई कर देते हैं, जिससे कि फ्रेंड्स आपकी डिश के ऊपर नो सिग्नल की प्रॉब्लम या वीक सिग्नल की प्रॉब्लम आती रहती है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट सोल्यूशन बताने वाला हूं कि आप अपने यहाँ का skiw angle कैसे बहुत आसानी से पता कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको हमारी वीडियो को ध्यान से देखना होगा और अच्छी तरह समझना होगा, नहीं तो फ्रेंड्स आप बाद में कमेंट करेंगे कि हमको मेरे यहाँ का skiw angle बता दीजिए, मुझको मेरे यहाँ का skiw angle बता दीजिए। दोस्तों मेरे पास इतने कमेंट आते हैं कि मैं सभी का रिप्लाई नहीं कर सकता हूँ, इसलिए फ्रेंड्स मैं आपको बता रहा हूँ कैसे आपको skiw angle पता करना है। तो चलिए फ्रेंड्स हम वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। इससे पहले दोस्तों आपको हम एक छोटी सी जानकारी दे दूँ। जैसा कि फ्रेंड्स आप हमारे सामने lnb देख पा रहे हैं, इस पर फ्रेंड्स छोटी छोटी जो लाइनें खींची हुई हैं, तो दोस्तों हर एक लाइन जो होती है पाँच डीबी की होती है। तो अगर हमें पंद्रह पे सेट करना है तो हमें तीन लाइनों पे आ करके उसको lnb को फिक्स करना होगा, तभी हमारा skiw angle प्रॉपर एडजस्ट होगा। दोस्तों आप lnb को दो तरफ से घुमा सकते हैं। फ्रेंड्स देख पा रहे हैं हमारी lnb जो है 90 डिग्री पे है। अगर फ्रेंड्स इसको हम बाएं साइड में घुमाएंगे, यानी कि हम lnb को क्लॉकवाइज दिशा में घुमाएंगे, तो फ्रेंड्स ये हमारा माइनस में skiw angle होगा, जो कि दोस्तों अधिकतर डिशों का हमारा जो है Tata Sky, dish TV, free dish सभी का दोस्तों हमारा जो है माइनस में ही skiw angle है। जी फ्रेंड्स अब हम आपको बताते हैं कि आप अपने यहाँ का skiw angle कैसे जानेंगे। तो दोस्तों इसके लिए आपको जो है गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। गूगल क्रोम को ओपन करके दोस्तों आपको यहाँ पे लिखना है satellite point locator. Satellite point locator आपको लिखना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से सर्च कर देना है। दोस्तों आप ठीक से देख लीजिए, आपको गलती बिल्कुल नहीं करनी है। जैसा कि मैंने लिखा है यहाँ पे सैटेलाइट पॉइंट लोकेटर, सेम इसी तरह आपको भी लिखना है और लिखने के बाद दोस्तों आपको सर्च कर देना है। अब फ्रेंड्स जब आप सर्च कर देंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से यहाँ पे ऑप्शन आ जाएंगे। अब आपको इन ऑप्शनों में नीचे आना है, स्क्रॉल करेंगे, धीरे धीरे आप नीचे आते जाएंगे। नीचे आपको सैट सिंक के नाम से एक वेबसाइट मिलेगी। चलिए फ्रेंड्स हम नीचे स्क्रॉल कर रहे हैं, अभी आपको दिखाते हैं कौन सी वो वेबसाइट है जहां से आप skiw angle का पता कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम नीचे चल रहे हैं, धीरे धीरे स्क्रॉल कर रहे हैं, आप देखते रहिएगा। तो फ्रेंड्स हम स्क्रॉल कर रहे हैं, तब तक आप हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए। और फ्रेंड्स अगर इस तरह की आपको वीडियो अच्छी लगती है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों मैं इस तरह की नई नई वीडियो नई नए टॉपिक के ऊपर हमेशा बनाता रहता हूँ। तो दोस्तों फाइनली हमारी ये वेबसाइट आ चुकी है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे साइट सिंह लिखा हुआ है। दोस्तों जो लोगो है उसके अंदर यस बना हुआ है जो कि रेड कलर का है और बाहर चारों तरफ इसमें डॉट बने हुए हैं जिस पे हल्की हल्की जो है हरे कलर की पॉइंट रखी हुई हैं। अब फ्रेंड्स इसको जब ओके करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से यहाँ पे ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। अब फ्रेंड्स मैं मोबाइल को थोड़ा साइड कर देता हूँ ताकि आपको पूरी स्क्रीन पे आराम से दिखाई पड़े। दोस्तों जब ये वेबसाइट ओपन हो जाए तो आपको फ्रेंड्स क्या करना है, ऊपर जो थ्री डॉट दिखाई पड़ रहे हैं आपको इस थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको डेस्कटॉप मोड पे चले जाना है। यहाँ पे तो देखिए दोस्तों डेस्कटॉप मोड इनेबल है, इसको हम डिसेबल करेंगे। इसके बाद दोस्तों हम फिर से थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करेंगे और फिर से क्लिक करने के बाद दोस्तों हम फिर से इसको एक बार क्लिक कर देंगे, जिससे इसमें जो एडवर्टाइज आ रहा है वो दोस्तों हमें नहीं दिखाई पड़ेगा। अब देखिए दोस्तों हमारा ऊपर मैप आ चुका है और नीचे यहाँ पे राइट से संबंधित सारी जानकारी दी हुई है। अब फ्रेंड्स आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे नीचे आना है और इस डॉट के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ से आपको अपनी सैटेलाइट सेलेक्ट करनी है जिस सैटेलाइट का आप skiw angle पता करना चाहते हैं। तो दोस्तों हम dd free dish का skiw angle जानेंगे। दोस्तों dd free dish का skiw angle जानने के लिए हमको 93.5 के ऊपर आकर के ओके कर देना होगा। दोस्तों ये हमारा रहा 93.5 जी सेट 15, यहाँ पे हम दोस्तों ओके कर देंगे। अब दोस्तों ये हमारी सैटेलाइट यहाँ पे सेलेक्ट हो चुकी है। दोस्तों हमको ऊपर मैप के अंदर जाना है और मैप के अंदर हमें दोस्तों ये जो एरो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे एक लाइन सी है ब्लैक नीली सी, ये लाइन दोस्तों जब अप डाउन आप करेंगे तो लाइन आगे पीछे चलेगी। इसका पॉइंटर दोस्तों आपको उस जगह पर रखना है जहाँ का आपको skiw angle पता करना है। अब जैसे फ्रेंड्स मुझे लखनऊ का skiw angle पता करना तो हम इसको लखनऊ के ऊपर ला करके सेट कर देंगे। और इसके बाद हम फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे इसका जो है पोलराइजेशन हमें minus twenty three point three degree दिखाई पड़ रहा है। साथ साथ फ्रेंड्स इसका एजीमुथ एंगल जो है वो one fifty three point five है। एलिवेशन जो है दोस्तों वो हमारा है fifty five point zero. Friends हम एक और जगह का देख लेते हैं। तो दोस्तों हम चलते हैं मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में हम भोपाल का देख सकते हैं। अब दोस्तों हम स्क्रॉल करके ये जो एरो है इसका पॉइंटर हम जो है भोपाल के ऊपर लेके आएंगे। ये देखिए दोस्तों ये हमारा रहा भोपाल, यहाँ पे ये हम भोपाल पे आ चुके हैं।
देखिए फ्रेंड्स, ये हम भोपाल पे आ चुके हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ का skiw angle हमें दिखाई पड़ रहा है। skiw angle फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं यहाँ पे माइनस थर्टी पॉइंट टू है और जो है इसका एलिवेशन है वो फिफ्टी सेवन पॉइंट थ्री है और एजीम्यूथ जो है वन फोर्टी थ्री पॉइंट सेवन है। तो अगर जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई आपकी जिज्ञासा है तो कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं आपको रिप्लाई अवश्य दूंगा। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।